हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने ही चैनल GK GS arena पे। आज हम लोग सेट संख्या 28 करने वाले हैं। ठीक है, इसके पहले का सारे सेट आ चुके हैं, आप उन्हें जाकर हमारे चैनल पर देख सकते हैं। हम लोगों ने हर सेट में 20 प्रश्नों को कवर किया है। आपके कितने प्रश्न सही होते हैं आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा, ताकि हमें पता चले कि आपका प्रिपरेशन किस लेवल पर चल रहा है। तो चलिए पढ़ते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत विधानसभा सत्र चालू नहीं होने पर राज्यपाल को अध्यादेश, एक मिनट, हाँ अब सही है। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत विधानसभा सत्र चालू नहीं होने पर राज्यपाल अध्यादेश जारी कर सकता है? इसके कौन सा संविधान के अनुच्छेद के तहत ये कहा गया है? अनुच्छेद 213, 215, 217 या 219। तो ये कहा गया है अनुच्छेद संख्या 213 के तहत अगर संविधान विधानसभा का सत्र चालू नहीं है तो राज्यपाल जो है इमरजेंसी कंडीशन में अध्यादेश जारी कर सकता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्यपाल को उसके कार्यों में सहायता एवं सलाह प्रदान करने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी? अनुच्छेद 161, 163, 162 या 164। तो बात की जाए कि राज्यपाल को उसके कार्यों में सहायता करने के लिए और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद, तो मंत्रिपरिषद के बारे में जो कहा गया है ऐसा, वो कहा गया है अनुच्छेद संख्या 163 में। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि शेरशाह के प्रशासन में राजकीय आदेश एवं पत्राचार विभाग का नाम क्या था? दीवान इंसा, दीवान मोहतसीब, दीवान नर्म, दीवान रसद। तो जो विभाग जो राजकीय आदेश और पत्राचार विभाग को संभालता था वो विभाग था विभाग दीवान इंसा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि संविधान के अनुच्छेद 213 के अनुसार राज्यपाल द्वारा जारी आदेश कितने माह तक प्रभावी रहता है? 2 माह, 6 माह, 4 माह या फिर 8 माह। ठीक है, तो बात की जाए कि राज्यपाल के आदेश कितने माह तक प्रभावी रहते हैं, तो इसका सही जवाब होगा, हाँ अब सही है, इसका सही जवाब होगा माह तक बात कर रहा तो ये माह तक आंसर होगा 6 माह या 180 दिन इसको काउंट किया जाता है। ठीक है, 180 दिन काउंट किया जाता है, कभी कभी 6 माह भी आंसर सही हो जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार मंत्रिपरिषद का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है? 164(1), 166(2), 163 या 164। तो संविधान का वह अनुच्छेद जिसके तहत मंत्रिपरिषद का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है वह है अनुच्छेद 164(1)। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि संस्कृत, प्राकृति और मैथिली के मिश्रित भाषा को विद्यापति ने क्या नाम दिया है? अपराहत, समांगी, अवहट या भातृ। तो संस्कृत, प्राकृत और मैथिली भाषा को की मिश्रित भाषा को विद्यापति ने क्या नाम दिया है? तो इन्होंने नाम दिया है अवहट भाषा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि संत मखदूम शाह शेख सरफुद्दीन का निवास स्थान कहाँ था? राजगीर, बिहार शरीफ, औरंगाबाद या पटना। तो बात की जाए संत मखदूम शाह शेख सरफुद्दीन के निवास स्थान की, तो इनका निवास स्थान है राजगीर में। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, संजय गांधी जैविक उद्यान जिसे पटना वाला जू भी कहा जाता है, पटना में कुल कितने एकड़ भूमि में फैला हुआ है? 151 एकड़, 153 एकड़, 155 एकड़, 157 एकड़। तो जो इसका सही जवाब होगा वो होगा 153 एकड़। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि राज्य में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन है? मुंगेर, सहरसा, सिवान या मधेपुरा। बात की जाए बिहार के सबसे कम लिंगानुपात वाले जिले के, तो ये जिला है मुंगेर। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि शेरशाह के प्रशासन में खुफिया विभाग या गुप्तचर विभाग का नाम क्या था? दीवान वजारत, दीवान बरीद, दीवान इंसा, दीवान खुफिया। तो शेरशाह के प्रशासन में खुफिया विभाग या गुप्तचर विभाग का जो नाम था वो था दीवान बरीद। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि संविधान के 8वीं अनुसूची में बिहार की किस भाषा को सम्मिलित किया गया है? भोजपुरी, अंगिका, मैथिली या मगही। तो सही जवाब होगा बिहार की वो भाषा जिसे 8वीं अनुसूची में शामिल किया गया है वो है मैथिली भाषा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 12 नंबर कि शेरशाह के प्रशासन में सैन्य व्यवस्था का प्रधान कौन था? दीवान वजीर, दीवान नत्र, दीवान आरिज, दीवान जंग। तो बात की जाए शेरशाह के प्रशासन में सैन्य व्यवस्था का प्रधान की, तो ये थे दीवान आरिज। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सबसे प्राचीन और सबसे बड़े ग्रंथ ब्राह्मण ग्रंथ शतपथ ब्राह्मण के रचयिता कौन थे? कृषि अगस्त्य, याज्ञवल्क्य, शाक्यमुनि या भातृहरि। बात करें सबसे प्राचीन सबसे बड़े ब्राह्मण ग्रंथ की जिसके नाम है शतपथ ब्राह्मण, उसकी रचयिता की, तो उसके रचयिता थे याज्ञवल्क्य। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 14 नंबर क्या स्मार्ट सिटी मिशन योजना के तहत बिहार के भागलपुर को जिले को कब शामिल किया गया? 2014, 16, 15 या 17? तो स्मार्ट शहर मिशन के अनुसार बिहार के भागलपुर जिले को कब सम्मिलित किया गया था? यह सम्मिलित किया गया है 2016 ईस्वी में। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, समुद्र तल से बिहार की औसत ऊंचाई कितनी है? 51 मीटर, 53 मीटर, 55 मीटर, 57 मीटर। तो समुद्र तल से बिहार की औसत ऊंचाई की बात कर रहा है, स्पेशली किसी जगह नहीं, औसत ऊंचाई का, तो यह है 53 मीटर। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी कब प्रदान की थी? 1761, 1763, 1765, 1767। तो ईस्ट इंडिया कंपनी को बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी प्राप्त होने की बात हो जाती है, तो इन्हें दिया गया था 1765 ईस्वी में सम्राट शाह आलम सेकंड के द्वारा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अस्थविर संप्रदाय का प्रवर्तक कौन था? चार्वाक, महाकच्चायन, महाकश्यप या ऋषि अगस्त। तो जो अस्थविर संप्रदाय था इसके प्रवर्तक की बात की जाएगी तो इसके प्रवर्तक थे महाकच्चायन। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अस्थायी बंदोबस्तों को किसके साथ किया गया था? जमींदार के साथ, बटाईदार के साथ, भूमिहीन के साथ या एबीसी तीनों के साथ। तो बताइए कि अस्थायी बंदोबस्त जमींदारों के साथ किया गया था डायरेक्ट। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ता है। अगला क्वेश्चन है 19 नंबर कि सच्चिदानंद सिन्हा का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 1869 में नालंदा, 1871 में आरा, 1873 में जमुई या 1875 में मुंगेर। तो बात की सच्चिदानंद सिन्हा के जन्म की, तो इनका जन्म हुआ था 1871 ईस्वी में आरा डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आखिरी क्वेश्चन आज का कि सहरसा और पूर्णिया के उत्तरी सीमांत क्षेत्र में किस प्रकार के वन की मिट्टी पाई जाती है? साल वृक्ष, महुआ वृक्ष, अशोक वृक्ष या अर्जुन वृक्ष। तो सहरसा और पूर्णिया के उत्तरी सीमांत क्षेत्र में जो वृक्ष पाई जाती है उनका नेचर होता है साल वृक्ष का। ठीक है, वो साल वृक्ष के लिए कंफर्टेबल मिट्टी है। ठीक है फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आपको कितने प्रश्न सही हुए आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। देखिए, जब आप लाइक करते हैं तो यूट्यूब हमारे चैनल को रिकमेंड करता है और भी लोगों को, और हमारा रीच बढ़ता है। ठीक है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।